जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभिषेक आपका Exam Cracker Zone पर स्वागत करता हूं। जैसे कि दोस्तों आपको बताया था कि वीडियो का प्रैक्टिस सेट मैंने बताया था, तो दोस्तों आज हिंदी का प्रैक्टिस सेट लेके आया हूं और दोस्तों इसमें पचास क्वेश्चन रहेंगे। और चलिए दोस्तों आपको दिखाते हैं ठीक क्वेश्चन का पैटर्न कैसा है। और दूसरी बात दोस्तों, अगर मान लीजिए कोई क्वेश्चन का आंसर गलत हो जाता है तो आप कमेंट में ज़रूर जवाब दीजिए कि हाँ ये गलत, लेकिन दोस्तों वो तर्कपूर्ण होना चाहिए। इससे क्या हो दोस्तों कि मुझे पता चल जाएगा कि हाँ मान लीजिए कोई गलती हो तो अगले वीडियो बनाते समय पहले मैं उस वीडियो में जो गलती हुई होंगी इसके पहले वाले में उनको बताऊंगा, जिससे आपका कंपटीशन और दोस्तों क्वेश्चन इसमें लेवल बहुत अच्छे अच्छे हैं, ठीक, समझने वाले हैं। जैसे चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन देखते हैं। आपका घर जिस शहर में है उस शहर का नाम, ठीक, तो आप ले लिखा है आपका घर जिस शहर में है, ये एक वाक्य दिया है, उस शहर का नाम का संज्ञा का कौन सा भेद सूचित करता है, ठीक। तो ये देखने में लग रहा है जैसे कि दोस्तों जाति से संबंधित है, ठीक, लेकिन दोस्तों ये गलत है, ये व्यक्तिवाचक से संबंधित है, क्योंकि जिस शहर में ये एक व्यक्ति से संबंधित मतलब एक चीज़ पर फोकस करने की बात कर रहा है, ठीक है। अगर कि कोई एक जात की या एक कोई वर्ग की बात कर रहा हो तो ये जो शहर है ये जातिवाचक में आता, लेकिन दोस्तों इस वक्त ये व्यक्तिवाचक में है, ठीक है। अगला दोस्तों देखते हैं मृगेंद्र। मृगेंद्र का पर्यायवाची दोस्तों क्या होता है? शार्दूल, बहुत बार आया है, रट लीजिए। और देखिए दोस्तों मृगेंद्र के जितने भी ये मतलब होते हैं दोस्तों उनको रट लीजिए और समझ के, ठीक। अगला है अत्यंज शब्द का सही अर्थ है, ठीक, तो जो जन्म से अपंग हो, जो जन्म के उपरांत त्याग दिया गया हो, जिसका जन्म अछूत वर्ग में हुआ हो, ठीक। तो ये दोस्तों अत्यंत जो है ये दोस्तों ऑप्शन सी है, ठीक। अगला दोस्तों है निम्नलिखित में से कौन सा एक अनिश्चयवाचक, ठीक, <clears throat> सर्वनाम नहीं है, ठीक। तो देखिए कुछ भी, कुछ ना, सब कुछ, देखिए जहाँ कुछ लग जाता है वो दोस्तों अनिश्चय संबंध का ही बोध कराता है, ठीक। कहीं भी आप देखिएगा कुछ कुछ जो होता है, लेकिन देखिए इसमें जो ऑप्शन डी दे रहा है जो वह, तो तो ये सूचित कर दे रहा है, निश्चय कर दे रहा है, हाँ वही व्यक्ति है, वही पर्सन है, ठीक। अगला क्वेश्चन है एक बार कहीं बात को दोहराते रहना, ठीक, वाक्यांश के लिए एक शब्द है। तो ये क्वेश्चन दोस्तों अच्छा है, बार बार नहीं आता है, ठीक है, तो ये आपको नया मिल देख रहा देखने को मिल रहा है, ठीक। तो दोस्तों इसका जो है पिष्ट पेषण, ठीक, इसका अर्थ होगा जो एक ही बात को कई बार दोहरा दोहराता हो, ठीक। भाषा की पाठ्य पुस्तक का, ठीक, भाषा की पाठ्य पुस्तक का प्रथम गुण है भाषा ज्ञान की वृद्धि, वाकपटु होना, व्याकरण की जानकारी और धारा प्रवाह बोलना, ठीक। धारा प्रवाह मतलब दोस्तों लगातार बोलना, धारा प्रवाह उसी को कहते हैं। तो दोस्तों जिस व्यक्ति को भाषा ज्ञान की वृद्धि मतलब होती है, ठीक है, सबसे मेन गुण जो होता है भाषा की पाठ्य पुस्तक का सबसे बड़ा यही हो दोस्तों फोकस होता है, तो इसका ऑप्शन ए सही होगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से एक शब्द आम का पर्यायवाची नहीं है, ठीक। तो ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, आम का पर्यायवाची कौन नहीं है आप बताइए। तो नहीं बता रहे पर कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। तो आम का जो पर्यायवाची दोस्तों देखिए अतिसौरभ है, ठीक है, सहकार भी है, रसाल भी है और अम्बू नहीं दोस्तों, ठीक है। अम्बू जो है जल का पर्यायवाची है। अगला दोस्तों देखते हैं, विराम चिन्हों की दृष्टि से कौन सा वाक्य शुद्ध है, ठीक। तो सभी एक साथ चिल्ला उठे हम भी चलेंगे, ठीक, सभी एक साथ चिल्ला उठे, ठीक, कॉमा लगाया, हम भी चलेंगे। देखिए दोस्तों ऑप्शन बी जो लग रहा है ये सही लग रहा है, ठीक है। देखिए अब क्यों सही लग रहा है, देखिए सभी एक साथ चिल्ला उठे, ठीक, चिल्लाए, कॉमा लगा। उसके बाद देखिए आपने डायरेक्ट इनडायरेक्ट देखा होगा तो उसमें देखिए डबल इन्वर्टेड कॉमा में, तो उसके बाद देखिए दिखाता है कि हम भी चलेंगे, ठीक, ये फोकस कर रहा है कि कई लोग साथ मिलके ही कह रहे हैं कि हम भी चलेंगे, ठीक है। तो ये ऑप्शन बी सही होगा। अर्जन का विलोम शब्द चुनिए, ठीक। तो ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है ज़्यादा बहुत। तो अर्जन माने दोस्तों व्ययन करना, अर्जन माने प्राप्त करना, व्ययन माने व्यर्थ करना, मतलब किसी चीज़ को देना, ठीक। तन पर नहीं लगता पान खाए अलबत्ता, ठीक, बहुत ही पुराना मुहावरा है और बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो इसे कहते हैं दोस्तों झूठी दिखावट, ठीक। जो व्यक्ति <clears throat> बनावटी बनता है, ठीक है, जिसके पास दो रुपए रहते हैं और दिखाता है कि हाँ हम शान से जी रहे हैं, ठीक, रजवाड़ों की तरह, तो दोस्तों उसे कहता है कि तन पे नहीं लगता और पान खाए अलबत्ता, ठीक। अगला क्वेश्चन दोस्तों, बहिष्कार का संधि विच्छेद है, ठीक। थोड़ा दोस्तों स्पष्ट नहीं आ पा रहा है, ठीक, फोटो लेने में थोड़ी दिक्कत होगी, तो ये ऑप्शन ए सही होगा, बहिष प्लस कार, ठीक। <clears throat> अगला क्वेश्चन दोस्तों, कपूर शब्द है, ठीक, कपूर शब्द दोस्तों, कपूर शब्द जो है तद्भव है, आप इसको रट लीजिए, कई बार आया है, लोगों को कन्फ्यूजन हो जाता है, कपूर जैसे लगता है कि संस्कृत शब्द है, लेकिन दोस्तों ये प्योर हिंदी शब्द है, ठीक। नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए, ठीक। तो साटी, दूध और तमोली और खिड़की, ठीक। तो खिड़की तो दोस्तों होगा नहीं, दूध का दुग्ध होता है, आपको पता होगा। अब आया क्वेश्चन दोस्तों तमोली और साटी, ठीक। तो इसका आंसर जो दोस्तों होगा वो साटी होगा, ठीक। तो साटी का जो दोस्तों तद्भव होता है वो होता है साड़ी, याद रखिएगा साड़ी। <clears throat> तद्भव साड़ी और तत्सम जो है वो आपका साटी, ठीक। ये दोस्तों साटी मान लीजिए स्पष्ट ना दिख रहा हो तो बता दे रहा हूँ, ये साटी। अगला संगीत का प्रभाव व्यक्ति की किस पे पड़ता है दोस्तों बताइए? आचरण पे, कर्तव्य पे, मस्तिष्क पे और बुद्धि पे। तो दोस्तों के मस्तिष्क पे प्रभाव पड़ता है, आचरण पे कोई प्रभाव नहीं आता है। शुद्ध वाक्य है मोहन और गीता गा रही हैं, ठीक है, मोहन और गीता गा रही हैं, गीता और मोहन गा रहा है, मोहन और गीता गा रहे हैं, ये सही है दोस्तों, ठीक है।
ऑप्शन सी सही होगा दोस्तों ये। अगला है, वह इन सब सब तथ्यों में से अभि अनिभिज्ञ, ठीक है, रेखांकित में शुद्ध वर्तनी दोस्तों जो है, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन दोस्तों है, आपको मारना होगा अनभिज्ञ, ठीक। और ये दोस्तों विलोम भी आता है भिज्ञ का अनभिज्ञ, ठीक, जो व्यक्ति जानता हो और जो नहीं जानता हो अनभिज्ञ। कलेजे पे सांप लौटना, बहुत ही दोस्तों पुराना मुहावरा है। कलेजे पे मतलब सांप जो लौटना होता है, किसी की मतलब जब कोई तरक्की होती है उसको, उसको ईर्ष्या में जल जाना, ठीक है। तो ये थोड़ा समझ में आ रहा होगा तो माफ़ी चाहता हूँ, ठीक। तो अगर दोस्तों कलेजे पे सांप लौटना यही होता है कि अगर किसी की तरक्की को देख के ईर्ष्या करना, ठीक है। <clears throat> निम्नलिखित में से किस शब्द में उपसर्ग नहीं है, ठीक। अपमान, अपयश, अपमति, ठीक, और उप अपराध। तो ये इंपॉर्टेंट दोस्तों बताइए। तो देखिए दोस्तों अप और मति जो है, मति भी एक अलग शब्द अर्थ, मतलब इसको अलग कर दीजिए, ठीक है, इसका अर्थ निकल जाए। अप को अलग कीजिए और मान को अलग कीजिए, अर्थ निकलेगा। अप को अलग कीजिए, यश को अलग कीजिए, मान निकलेगा, ठीक, इसी का अर्थ निकलता है। अप को अलग कर दीजिए और मति को अलग कर दीजिए, मान निकलेगा। लेकिन राध को कोई, कोई राध का कोई अर्थ नहीं निकलता, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों ये अपराध जो है वो गलत है, उसका इसमें उपसर्ग उप, उप, मतलब उपसर्ग का यूज हुआ ही नहीं है, ठीक है। उन्नीसवां दोस्तों है तत्कालीन जो है दोस्तों शब्द में सही उप मतलब जो संधि विच्छेद दोस्तों बताइए, ठीक। तो ये आपको बता दे रहा हूँ, और तो जिन लोगों ने दोस्तों ऑप्शन डी मारा है वो सही होंगे। देखिए दोस्तों हलन लगता है, ठीक, उसके बाद ये जो है ला इसमें जुड़ जाएगा एक्स्ट्रा। अगला क्वेश्चन है, जायसी द्वारा रचित पद्मावत निम्न में से क्या है, ठीक। ठीक दोस्तों, जायसी द्वारा जो लिखी गई पुस्तक है वो है समासोक्ति। ये रट लीजिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मैं आपको कहा था दोस्तों आपको क्वेश्चन ऐसे टच करने को मिलेंगे जो आपको मिले नहीं अभी तक। युधिष्ठिर में कौन सा समास है, तो बच्चा बच्चा जानता है, बहुत पुराना, ठीक है। तो <clears throat> देखिए दोस्तों अगर मान लीजिए ऐसा देता है तो ठीक है, ठीक है, लेकिन दोस्तों ये जो है अलुक होगा, ठीक है, कहीं कहीं बहुरी भी देता है लेकिन ये अलुक होगा, आया हुआ है, ठीक। इसका दोस्तों जो अर्थ होता है, ठीक, युद्ध में जो स्थिर होता है वो फिर युधिष्ठिर कहते हैं, ठीक। तो तो देखिए दोस्तों अलुक जो है ये कोई अलग से अर्थ नहीं है, ये तत्पुरुष का ही मतलब एक भाग ही है, ठीक है, कोई अलग सा भाग नहीं है। तो तत्पुरुष कहना ही सिर्फ मतलब बेवकूफ़ी होगी। अगर आपने तत्-, तत्पुरुष के साथ एक ऑप्शन और दे दिया है अलुक, तो अलुक दोस्तों कंफर्टेबल ज़्यादा रहेगा, ठीक है, आपको प्रायोरिटी देनी पड़ेगी, प्राथमिकता, ठीक है। अनुदिनम में कौन सा समास है? <clears throat> अनुदिनम, तो अब दोस्तों मुझे लगता होगा आपको लग रहा होगा, तो इसको तो दोस्तों आंसर ए सही होगा, अव्ययीभावी, ठीक, अव्ययीभावी समास। मेढकी को जुकाम होना, मेढकी को जुकाम होना दोस्तों अनहोनी होना। अगला है यशोदा की शक्ति का विच्छेद कीजिए, ठीक, यशोदा की संधि का विच्छेद कीजिए। तो इसमें तो बताइए क्या होगा दोस्त, यशो धंधा, यशदा, ठीक, यसुदा या यसदा। तो इसको दोस्तों आप बताइए कमेंट में जवाब, अब इसको नहीं बताऊंगा चाहे जो हो जाए। ये बहुत दोस्तों कई बार आया हुआ क्वेश्चन है और बार बार हर एक क्वेश्चन का जवाब देना गलती है, ठीक। एक दो क्वेश्चन दोस्तों आप खोजिए। भुजा का बहुवचन क्या है दोस्तों बताइए, भुजा का बहुवचन। तो जिन लोगों ने दोस्तों ऑप्शन बी बोला है भुजाएं, सही है दोस्तों, एकदम सही है। निम्नलिखित में से कौन सा एक शब्द तद, तद्भव नहीं है, ठीक, तस्कर, पत्ता, अखरोट, ठीक, हाथ और तस्कर, ठीक। तो इसमें दोस्तों कौन सा जो है तद्भव नहीं है, तो इसमें दो ऑप्शन ए होगा दोस्तों तस्कर, ठीक, तस्कर जो है वो तद्भव नहीं है, ठीक, और सभी तद्भव हैं। अगला है सर्वदा, सर्वदा एक वचन में रहने वाला शब्द कौन सा है? तो ये इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है और इसका ऑप्शन बी सही होगा, सर्वदा जनता, ठीक है। रसों की उदित और उद्दीप्त करने वाली सामग्री को क्या कहते हैं, ठीक, रसों को उदित और उद्दीप्त करने वाले जो सामग्री दोस्तों होती है उसको क्या कहते हैं, तो फिर दोस्तों विभाव कहते हैं, विभाव, ऑप्शन ए। अगला दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य संदेहवाचक है? दयाशंकर शिव शिवपुर में रहता है, राजेंद्र आलमपुर में रहता है, शायद सुरेंद्र इगतपुरी में रहता है। तो दोस्तों ये ऑप्शन सी जहाँ तक मुझे लग रहा है नाइन्टी परसेंट सही है, ठीक, ऑप्शन सी सही है दोस्तों। ए ए वर्ण क्या कहलाते हैं, ए ए, ठीक। तो दोस्तों मैंने बताया था, मैंने वीडियो भी बनाया, देखिए आप अगर उसको देखे होंगे तो आपको कंफर्म हो जाएगा। तो ए ए दोस्तों जो है वो कंठ और तालु दोनों का प्रयोग होता है, ए ए, ठीक है। निम्न में कंठों शब्दों में से कौन सा एक शब्द हिंदी शब्दकोश में सबसे अंत में आएगा? देखिए दोस्तों हिंदी का शब्दकोश जो होता है सबसे अंत में कौन आएगा, तो ये होगा क्लीव, ठीक। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, आपको लग ही रहा होगा और मन के दोस्तों आप नोट कर लीजिए, या पीडीएफ फाइल की कॉपी जो है वो आप जाके मेरे टेलीग्राम के चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक। नए इलाके में किसकी काव्य कृति है? नए इलाके में आ देखिए दोस्तों क्वेश्चन सॉरी हो गया। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, आकाश पाताल के बीच लगने वाला, ठीक, ये जो डैश चिन्ह है दोस्तों इसे क्या कहते हैं, ठीक, इसे दोस्तों योजक चिन्ह कहते हैं, ठीक। अल्प विराम पता है, कॉमा, विस्मयादि भी पता है, उद्धरण नहीं पता होगा, और योजक आपको कंफर्म कर लीजिए, ठीक। तो इसे योजक कहते हैं, इस चिन्ह को याद कर लीजिए।
अगला है, नए इलाके में निम्नलिखित किसकी काव्य कृति है? नए इलाके में किसकी काव्य कृति है? तो ये ऑप्शन डी सही होगा दोस्तों, अरुण, अरुण कमल, ठीक। हिंदी का प्रथम व्याकरण लिखने वाला विद्वान कौन था? तो ये दोस्तों बहुत ही घिसा पीटा क्वेश्चन पुराना है, ठीक। तो जोशुआ केल्टर, ठीक। अगला है, a history of Hindi, a history of Hindi literature के लेखक कौन है? बताइए दोस्तों। फ्रैंक ई के, ठीक है, फ्रैंक ई के, ऑप्शन ए सही होगा दोस्तों, बता रहा हूँ। निम्नलिखित में से कौन सा मात्रिक छंद है? बहुत ही दोस्तों ये कुछ कुछ क्वेश्चन दोस्तों पुराने हैं दोस्तों, सभी मात्रिक छंद हैं, आपको बता दे रहा हूँ। दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प अंगना शब्द का समानार्थी है? ठीक है, अंगना आप देखते होंगे, अंगना माने क्या, ठीक, अंगना का सम-, समान-, समानार्थी जो दोस्तों वो स्त्री है, ठीक है, वो आँगन पल्लू ना समझिए, स्त्री जो है वो अंगना का समानार्थी है। समानार्थी मतलब समान अर्थ निकलता हो, पर्यायवाची अलग होते हैं, ठीक है, समानार्थी अलग होते हैं और अनेकार्थी भी अलग होते हैं। लेकिन दोस्तों 90% जो है समानार्थी और पर्यायवाची रिलेवेंट मतलब एक दूसरे से संबंधित ही होते हैं। दूसरा लड़का कहाँ गया, वाक्य में दूसरा किस प्रकार का विशेषण है? ठीक है, दूसरा जो है वो किस प्रकार का विशेषण है? समुदायवाचक, गणनावाचक, क्रमवाचक और आवृत्तिवाचक। तो दूसरा लड़का दोस्तों तो यदि क्रम दर्शा रहा है, ठीक है, गणना नहीं दर्शा रहा है, क्रम दर्शा रहा है। दूसरा दो बोलता तो गणना कर सकता था, लेकिन दूसरा बोल रहा है। निम्नलिखित कथनों में से संदेह का अलंकार का उदाहरण कौन सा है? ठीक है, संदेह जो है का उदाहरण, अलंकार का उदाहरण कौन सा है? तो दोस्तों मानो घर ना हो कोई चिड़िया घर हो, एक रहस्य उपवन था नंदन वनसा सुंदर, यह काया है शेष उसी की छाया। ठीक, तो संदेह दोस्तों इसी काया, शेष उसी की छाया, संदेह दर्शा रहा है इसमें। जहाँ सुमति तह संपत्ति नाना, जहाँ कुमति तह विपत निदाना, पद में कौन सा रस है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, इसमें शांति का प्रतीत हो रहा है। देखिए, उत्साह किस रस का स्थायी भाव है? उत्साह जो है किस रस का स्थायी भाव है? तो ये आपको बताना होगा दोस्तों। उत्साह जो है वीरता जब प्रयास होता है तो उत्साह आता है, जब वीरता कोई का, का कोई कार्य होता है तो उत्साह ही होता है। ठीक, निम्नलिखित में से कौन सा रस, सॉरी दोस्तों, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा छंद प्रकार नहीं है? ठीक, दृष्टांत, चौपाई, दोहा और सोरठा। तो जहां तक दोस्तों आपको पता चल गया होगा दृष्टांत जो है वो छंद का प्रकार नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा आज्ञार्थक वाक्य है? आज्ञा का अर्थ निकलता हो, ठीक है, तो अभिषेक पुस्तक लाओ, ये देखिए वो एक ऑर्डर दे रहा है, ठीक है, सीता को खोज के लिए हनुमान को अगाध सागर पार करने के लिए पुल से नहीं आकाश मार्ग से जाना पड़ा था। उपयुक्त वाक्य में विशेष का चयन कीजिए। ठीक, तो इसका दोस्तों ऑप्शन सी सही होगा, सागर के बारे में विशेषता बता रहा है। ठीक है, बांगरू किस उपभाषा वर्ग की बोली है? बांगरू, तो ये दोस्तों पश्चिमी हिंदी भाषा की बोली है, कौरवी भाषा जिसे कहते हैं, ब्रज भाषा भी इसी साइड बोली जाती है। हरस वाक्य की पहचान कीजिए, हरस्वर की पहचान कीजिए। ठीक, तो बताइए दोस्तों हरस्वर कौन सा है? तो जो छोटा ओ दोस्तों होता है वो हरस्वर होता है। ठीक है, सूरदास के गुरु कौन थे? तो बहुत दोस्तों पुराना क्वेश्चन है, वल्लभाचार्य। ठीक, कबीरदास को कौन सी मतलब फदुकड़ी भूल गलती कविता के कवि थे? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भूल कविता के जो थे ये जो भूल गलती कविता के कवि थे मुक्तिबोध। ठीक, ऑप्शन डी। अगला दोस्तों है कनुप्रिया के लेखक कौन थे? तो कनुप्रिया के लेखक जो हैं धर्मवीर भारती थे। तो ठीक दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा, अगर दोस्तों कोई भी क्वेश्चन से या किसी के आंसर से अनसर्टिफाइड हो दोस्तों, तो उसका कमेंट जरूर कीजिएगा, क्लियर कीजिएगा। और ना मान लीजिए ना क्लियर हो तो कुछ नहीं कीजिएगा, आप जाइएगा नेट पे क्लियर कर लीजिएगा, और नेट से भी अगर ना समझ में आए तो आप बताइएगा। ठीक है, तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और लाइक कीजिए, और दोस्तों शेयर करना ज़रूर भूलिएगा नहीं। ठीक है, शेयर ज़रूर कर दीजिए, जिससे दोस्तों कुछ मोटिवेशन मुझे मिले कि हाँ कुछ सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, कुछ छात्र हमारे साथ जुड़ रहे हैं। ठीक है, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।